हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Competition crackers में। और आज की ये वीडियो बहुत ही स्पेशल वीडियो है फॉर those students जिनका EPS-09 यानी कि Comparative government and Politics जो है वो सब्जेक्ट है IGNOU का, तो उनके लिए ये काफ़ी बेनिफिशियल वीडियो हो सकती है दोस्तों। सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कि हमने एक EPS-09 यानी कि Comparative government and Politics वालों के लिए एक पीडीएफ तैयार की है या एक ई बुक के फॉर्मेट में एक पीडीएफ तैयार की है दोस्तों, जिसमें कि आपको 50 प्लस मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस और answers मिल जाएंगे। जैसा कि आपको पता है एग्जाम है कुछ दिनों में, तो आपको इससे बहुत हेल्प मिल सकती है क्योंकि इसमें क्वेश्चंस तो हैं ही, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस तो हैं ही, साथ ही उसके आंसर भी बिल्कुल ईजी वे में, हैंड रिटन नोट्स हैं, हैंड रिटन answers हैं सारे के सारे। और ऐसा नहीं कि गूगल से कहीं से भी सर्च करके लिखे हैं, ऐसा नहीं है। बिल्कुल जो स्टडी मैटर आता है IGNOU का, EPS-09 का जो स्टडी मैटर है उससे ढूंढ के निकाले हुए, उससे फिल्टर्ड आंसर आपको मिल जाएंगे और सारे के सारे answers नोट फॉर्मेट में है, ठीक है। जिस तरीके से नोट राइटिंग करते हैं उस तरीके से पॉइंट बुलेट फॉर्मेट में सारे के सारे आंसर आपको देखने को मिल जाएंगे और सारे फैक्ट्स उसमें इंक्लूड किए गए हैं। और साथ ही साथ बहुत ही इजी टू अंडरस्टैंड लैंग्वेज है, सबसे जरूरी चीज इजी टू अंडरस्टैंड लैंग्वेज में उसको लिखा गया है और पूरे के पूरे हैंड रिटन नोट्स हैं। अगर आप लोग चाहते हैं बाय करना दोस्तों तो इसको 50 रुपीज पे करके आप बाय कर सकते हैं। आपको एक लिंक मिल जाएगी इसके लिए, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फर्स्ट में ही आपको एक लिंक मिल जाएगी बाय करने के लिए, आपको डायरेक्ट इस पेज पे पहुंचा देगी। यहाँ पर आप बाय now पे क्लिक करके 50 रुपीज पे कर देना और पीडीएफ आपकी तुरंत ही डाउनलोड हो जाएगी और फिर आराम से आप पढ़ सकते हैं। Hand written notes bullet format में लिखे हुए, इजी टू अंडरस्टैंड, आपका मतलब पैसा वेस्ट नहीं होगा बिल्कुल भी, हर एक पेनी आपकी जो है इसको प्रॉफिट दिलाएगी आपको इसमें, ठीक है। और ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो प्रीवियस ईयर के पेपरों से निकाल के, जो कि बार बार रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, उनको हमने ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट में शामिल किया है और 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के आसपास बनाए हुए हैं। तो फिलहाल स्टार्ट करते हैं वीडियो की ओर। I hope कि आप लोग जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो बाय कर लेंगे उसको, ठीक है। फिलहाल स्टार्ट करते हैं दोस्तों। 5 क्वेश्चंस इसमें हम डिस्कस करते हैं जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस हैं। पहला क्वेश्चन है inter relationship between Comparative government and Comparative Politics। तो इसमें पूछा गया है दोस्तों Comparative government और Comparative Politics में क्या इंटर रिलेशनशिप होती है। तो सबसे पहले हमें Comparative government का पता होना चाहिए और Comparative Politics, इन दोनों में अंतर हमसे यहाँ पर पूछा गया है। तो सबसे पहले मैं बता देता हूं दोस्तों, Comparative Politics या Comparative government. Comparative government means ऐसा सब्जेक्ट है या जब हम किसी गवर्नमेंट के बारे में स्टडी करते हैं या किसी गवर्नमेंट को दूसरी कंट्री की गवर्नमेंट से कंपेयर करते हैं तो उसको कहते हैं दोस्तों Comparative government। यानी एक गवर्नमेंट, एक कंट्री की गवर्नमेंट को आप पूरी तरीके से स्टडी करेंगे, इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे और किसी दूसरी कंट्री की गवर्नमेंट से उसको कंपेयर कर देंगे, तो इसको कहते हैं Comparative government. अब बात कर लेते हैं Comparative Politics की। तो दोस्तों आपको पता होगा government is not politics but government is a part of politics. Government से Politics नहीं बनती है बल्कि Politics का एक पार्ट है गवर्नमेंट, ठीक है। तो Politics में हम गवर्नमेंट के अलावा और भी चीजें जो कि नॉन गवर्नमेंट चीजें हैं उनको भी इंक्लूड करते हुए चलते हैं, ठीक है। अब तो Comparative Politics में हमें क्या देखने को मिलता है, Comparative Politics में हम गवर्नमेंट के बारे में भी पढ़ते हैं और इस साथ ही साथ नॉन गवर्नमेंटल इंस्टीट्यूट्स जैसे कि individual, social groups, political parties, pressure groups, social movements etcetera, ये सारी चीजें हम जो है वो Comparative Politics में स्टडी करते हैं या हमें देखने को मिलती हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसी कंट्रीज हैं दोस्तों जिन्होंने वेस्टर्न आइडियाज को एकदम खारिज कर दिया, जो वेस्टर्न इंपेरियलिस्ट थॉट्स थे उनको बिल्कुल हटा दिया और अपनी एक डिस्टिंक्ट आइडेंटिटी बनाई है। तो इस, अ, डिस्टिंक्ट आइडेंटिटी के चलते उनके मॉडल्स को जब हम पढ़ते हैं तो हमारा जो ये Comparative Politics का जो वे है वो और भी ज्यादा क्या हो जाता है, ब्रॉडर हो जाता है। और साथ ही आपको पता है ग्लोबलाइजेशन के चलते, ग्लोबलाइजेशन के चलते बहुत सारे देशों की क्या हुआ है, जो इकोनॉमिक्स है, इकोनॉमिक लिंकेज देखने को मिला है हमें डिफरेंट कंट्रीज के बीच। तो जो ये इकोनॉमिक लिंकेज है ये कहीं ना कहीं पॉलिसीज ऑल्टरेशन का कारण बनता है, ठीक है। पॉलिसीज को क्या करते हैं, बदलते हैं, तभी जाके इकोनॉमिक क्या होते हैं, लिंकेज होते हैं। तो ये पॉलिसीज अगर बदली हैं तो आप सोच सकते हैं कि Comparative Politics का दायरा और भी कितना बदल चुका होगा after the coming of globalisation. अगला क्वेश्चन है examine case study method of comparative study, यानी कि केस स्टडी किस तरीके से मेथड है कंपैरेटिव स्टडी का। अब मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ दोस्तों, हल्का फुल्का आपको थोड़ा बहुत कंसेप्ट एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। बाकी जो मैंने पीडीएफ आपको बताई थी अभी, जो स्टार्टिंग में बताई, जो कि आप रुपीज फिफ्टी पे करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं हैंड रिटन नोट्स, उसमें इन्हीं क्वेश्चनों का बिल्कुल अच्छी तरीके से बुलेट फॉर्मेट में answers लिखे हुए हैं। आप यहाँ से कंसेप्ट समझ के उसको पढ़ेंगे तो आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएँगी और वहां पर एग्जाम में लिखते समय पॉइंट्स की कमी आपको नहीं होगी दोस्तों, ठीक है। अच्छा खासा मैटर उसमें है। तो एग्जामिन केस स्टडी को कंपैरेटिव स्टडी, अब यहाँ पर पूछ रहा है कि case study as a method of comparative study, यानी कि कंपैरेटिव स्टडी जब हम करते हैं तो उसमें केस स्टडी जो करी जाती है उसका क्या महत्व है कंपैरेटिव स्टडी में। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं केस स्टडी का मतलब क्या होता है। केस स्टडी मतलब होता है इन डेप्थ स्टडी। किसी चीज की जब हम इन डेप्थ स्टडी करते हैं तो उसको हम केस स्टडी कहते हैं। जो केस स्टडी वाली मेथड है ये वैसे कंपैरेटिव मेथड नहीं है, केस स्टडी में हम कंपेयर नहीं करते हैं, लेकिन केस स्टडी में हमें डेटाज मिलते हैं, ठीक है। हम सारे के सारे डेटाज को निकालते हैं, उन डेटाज के बेसिस पे हम जनरल ऑब्जर्वेशंस करते हैं और जब जनरल ऑब्जर्वेशंस हम करते हैं दोस्तों तो डिफरेंट कंट्रीज के जनरल ऑब्जर्वेशंस को जब हम कंपेयर करते हैं तो वहां पर कंपैरेटिव स्टडी में केस स्टडी हमारी मदद करती है, क्योंकि केस स्टडी से हमें डेटा प्रोवाइड होता है। ऑलराइट, तो जो कंपैरेटिव एक्सप्लेनेशंस हैं दोस्तों जब कॉम्पेरेटिव एक्सप्लेनेशंस की बात आती है उस टाइम भी केस स्टडी हमें काफ़ी हेल्प करती है, क्योंकि कॉम्पेरेटिव एक्सप्लेनेशन के दौरान हम किसी एक चीज की केस स्टडी अच्छे से कर दे, कर देते हैं तो एक, एक किसी एक केस स्टडी को अच्छे से अगर हमने समझ लिया है तो हम देखेंगे कि उसी टाइप के ऑब्जर्वेशंस डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियो में हमें देखने को मिलते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करता हूँ फ्रेंच रेवोल्यूशन और अमेरिकन रेवोल्यूशन की, तो ये अलग-अलग रेवोल्यूशन है, इनके बीच अराउंड ट्वेंटी ईयर्स का क्या है गैप है टाइम पीरियड का। लेकिन जब हम पढ़ते हैं इनके कॉजेस को, इनकी थीम को, तो हमें देखने को मिलता है कि सिमिलर काइंड की थीम है, क्योंकि हमने एक ही केस स्टडी बिल्कुल अच्छी से की है और उस केस स्टडी के बेसिस पे हम समझ पा रहे हैं, हम ऑब्जर्व कर रहे हैं कि दूसरे की भी लगभग लगभग जो, जो क्या है कंडीशंस हैं वो दूसरे में भी अप्लाई होती हैं। तो कॉम्परेटिव एक्सप्लेनेशंस में भी आपकी केस स्टडी से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। और इसी के साथ साथ केस स्टडी करते करते जब आप इन डेप्थ स्टडी करेंगे तो न्यू आइडियाज आएंगे जिसको कि आप टेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इतना ही है इसके बारे में। बाकी अगर आप पीडीएफ बाय करेंगे तो उसमें बहुत, उसमें आपको मिल जाएगा ये सब लिखा हुआ अच्छी तरीके से, ठीक है। फिर है क्वेश्चन नंबर थ्री, इंग्लिश में लिखा हुआ है, ठीक है, वो ये भी मैं बता देता हूँ। Describe social basis of national movement. अब नेशनल मूवमेंट्स जो है वो सोशल बेसिस पे किस तरीके से स्टार्ट हुए, तो नेशनल मूवमेंट्स क्या होते हैं? नेशनल मूवमेंट ऐसे प्रोटेस्ट मूवमेंट हैं जनरली, ठीक है, प्रोटेस्ट मूवमेंट हैं जो कि स्टार्ट तो होते हैं स्मॉल नंबर ऑफ पीपल्स के द्वारा या बहुत अनऑर्गेनाइज्ड वे में स्टार्ट होते हैं, लेकिन स्लोली जो है लोग इससे जुड़ना शुरू कर देते हैं। किससे? नेशनल मूवमेंट से जुड़ना शुरू कर देते हैं धीमे धीमे लोग। अगर हम बात करते हैं नेशनल मूवमेंट्स की, तो जनरली जो लीडर्स होते हैं, इंटेलेक्चुअल्स होते हैं, वो इसको स्पीयरहेड करते हैं, इसको शुरू करते हैं और स्लोली जो है different parties, different organisation, interest groups, peasants, workers जो है डिफरेंट नेशनल मूवमेंट्स को ज्वाइन कर देते हैं। अगर हम बात करते हैं एशियंस और अफ्रीकन्स की, तो हम क्या हुआ करते थे, कॉलोनीज हुआ करते थे एशिया और अफ्रीका में बहुत सारी। तो यहाँ पर जो वेस्टर्न इंपीरियलिस्ट थे उन्होंने ही हमें सिखाया था about the future of freedom, justice, equality, इन सारी चीज़ों की डिटेल्स हमें उन्होंने ही दी थी। और इसके बाद हमें ये हुआ कि अब हमें फ्रीडम चाहिए, हमें जस्टिस चाहिए, हमें इक्वलिटी चाहिए, ठीक है। तो इसके बाद हमने क्या करा, नेशनल मूवमेंट्स को स्टार्ट करना शुरू करा। साथ ही साथ इसका हमें जो नेशनल मूवमेंट की और जो चिंगारी लगती है वो लगती है दोस्तों जब यूएन और कुछ इंटरनेशनल बॉडीज आती हैं और वो बात करती हैं about the fundamental human rights, about the dignity, worth of human being, उसकी जब बात करते हैं तो तब भी लगता है लोगों को कि हाँ हमें ये चीज़ अचीव करनी है और नेशनल मूवमेंट में एक कहीं ना कहीं एक नई स्ट्रेटेजी आती है। साथ ही साथ ऐसे कुछ हमारे लीडर्स जो कि जिनको, जिनके की काफ़ी पेनफुल एक्सपीरियंसेस रहते हैं वो भी नेशनलिस्ट बन जाते हैं। और साथ ही साथ कुछ ऐसे हमारे नेता जिनको कि काफ़ी ज़्यादा टॉर्चर किया जाता है मूवमेंट करने के आरोप में और उनको जेल में डाल दिया जाता है, कुछों को तो एकदम फांसी वगैरह चढ़ा के, और वो शहीद कहलाते हैं जो, ठीक है। तो इसको चलते जो नेशनल मूवमेंट है वो और भी ज़्यादा बढ़ता है, क्योंकि जब किसी लीडर को कोई सजा वजा दी जाती है वो भी बिना बात की, तो जो जनता के बीच या जन आक्रोश होता है वो बढ़ता ही बढ़ता है, ठीक है। तो ये है social basis of national movement. अब चलते हैं question number 4, explain features of features and functions of colonial state. तो कॉलोनियल स्टेट क्या होता है दोस्तों? कॉलोनियल स्टेट मींस जो इंपेरियलिस्ट कंट्री है, इंपेरियलिस्ट, इंपेरियलिस्ट कंट्री यानी कि जो रूल करती है, खासकर वेस्टर्न कंट्रीज ये हुआ करती थी या यूरोपियन कंट्रीज ये हुआ करती थी। जब इंपेरियलिस्ट कंट्री किसी एक स्टेट में, ठीक है, या किसी एक टेरिटरी को कब्जा कर लेती थी तो उसको हम क्या कहते थे? कॉलोनियल स्टेट कहते थे। तो कॉलोनियल स्टेट बेसिकली उनका एक सप्रेशन करने का, लोकल इनहिबिट्स यानी कि यहाँ के जो लोकल लोग थे उनको सप्रेस करने का एक उनका औजार था। उसके अलावा जो कॉलोनियल स्टेट था यहाँ पर ये लोग स्ट्रिक्ट ब्यूरोक्रेसी रखते थे, पुलिस फोर्स को बहुत ही अच्छी तरीके से तैनात करते थे और हाईली सेंट्रलाइज्ड ये रहता था। और साथ ही साथ यहाँ की इकोनॉमिक पॉलिटिकल जो पॉलिसीज थी वो भी यही लोग डिसाइड करते थे, इंपेरियलिस्ट कंट्री जो कि इन्हीं के फेवर में हुआ करती थी। और कहीं ना कहीं जो यहाँ की कल्चरल वैल्यूज़ हैं उनको ख़त्म करके अपनी कल्चरल वैल्यूज़ यानी कि वेस्टर्न वैल्यूज़ को यहाँ पर सेटअप करने की कोशिश करते थे, हमें अनसिविलाइज्ड समझ के, ठीक है। और इसके साथ साथ और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि इन्होंने दो फेज में इसको डिवाइड किया था। फर्स्ट फेज को हम कहते थे golden era of the colonial rule. Golden era में क्या होता था तो दोस्तों, गोल्डन एरा में क्या होता था, एक सेकंड मैं इसको चार्ज लगाता हूं। तो दोस्तों गोल्डन एरा में क्या होता था, गोल्डन एरा में जो लोग थे उनके साथ अच्छा बर्ताव किया जाता था, जो लोकल इनहिबिट्स थे उनको प्रॉफिट दिया जाता था, जो वो रॉ मटेरियल सप्लाई करते थे उसके लिए उनको अच्छा पैसा दिया जाता था। लेकिन आफ्टर सम टाइम जब वो इस्टेब्लिश्ड हो गए इंपेरियलिस्ट, यहाँ से उन्होंने सीधा एडमिनिस्ट्रेशन में, एडमिनिस्ट्रेशन में अपना हाथ डाला, एडमिनिस्ट्रेशन को कब्जा लिया और साथ ही साथ फिर ऐसी पॉलिसीज को ले गए जिससे कि जो लोकल इनहिबिट्स थे वो पूरी तरीके से बर्बाद हो गए, पीजेंट्स बर्बाद हो गए और इसी के चलते यहाँ पर नेशनल मूवमेंट देखने को मिलते हैं कॉलोनियल स्टेट्स में ही। फिर अगला क्वेश्चन है functional approach to social stratification. Social stratification होता क्या है सबसे पहले तो ये समझते हैं। सोशल स्ट्रेटिफिकेशन मतलब the division of society the social on the basis of social system, social structure, social formation and a social class, ठीक है। इसके बेसिस पे जब सोसाइटी का जो डिवीजन होता है उसको कहते हैं सोशल स्ट्रेटिफिकेशन। अब सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में डिफरेंट पॉलिटिकल थिंकर्स ने डिफरेंट डिफरेंट अपने आइडियोलॉजीज को लिखा हुआ है। जैसे कि इसमें मेन थिंकर्स थे Emile Durkheim, Karl Marx, Max Weber, Levi Strauss, ये सारे जो है पॉलिटिकल, अ, थिंकर्स थे जो कि अपने पॉलिटिकल आइडियाज को एक्सप्रेस करते थे इन सोशल स्ट्रेटिफिकेशन। अब अगर हम बात करते हैं।
इनके डिफरेंट डिफरेंट प्रोस्पेक्टिव को अगर हम समझने की कोशिश करते हैं तो हमारे पास जो टॉलकट पार्सन्स थे उनके अकॉर्डिंग जो सोशल सोशल स्ट्रेटिफिकेशन है, it is it means the ranking between the human beings. जब हम ह्यूमन बींग्स के बीच रैंकिंग कर देते हैं, किसी को सबॉर्डिनेट बोलते हैं, किसी को इंफीरियर बोलते हैं, किसी को सुपीरियर बोलते हैं, तो ये सारा जो हम रैंकिंग कर देते हैं ह्यूमन के बीच, उसी को हम क्या कहते हैं, सोशल स्ट्रेटिफिकेशन कहते हैं। इसमें मार्क्सिस्ट के थोड़ा थोड़ा अलग थे। मार्क्सिस्ट कहते थे कि जो रिवॉल्यूशनरी कंडीशन होती है तो रिवॉल्यूशनरी कंडीशन का मेन कारण रहता है सोशल स्ट्रेटिफिकेशन, क्योंकि जो हमेशा सोशल स्ट्रेटिफिकेशन अब कैसे रहता है रिवॉल्यूशन में, क्योंकि जो पीजेंट्स वर्ग के लोग होते हैं, क्योंकि आपने एक पीजेंट क्लास बना दी और एक आपने एरिस्टोक्रेट यानी कि पूंजीवादी बना दिए, तो जो किसान है वो हमेशा पूंजीवादियों के क्या रहेंगे, विरोध में रहेंगे। और जब भी रिवॉल्यूशन होगा तो वो किसानों ने किया है, पीजेंट्स ने किया है, वर्कर्स ने किया है against the capitalist class, aristocrat class, bourgeois class, ठीक है, इन्हीं के, इन्हीं, इन्हीं के खिलाफ जो है जितने भी रिवॉल्यूशन होते हैं वो देखने को मिलते हैं। तो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन ही अटैक में रहता है जब भी रिवॉल्यूशन हो। और उसी के अलावा M N Srinivasan, M N Srinivasan एक वर्ड यूज करते हैं संस्कृताइजेशन। संस्कृताइजेशन मीन्स होता है जब रिवॉल्यूशन हो गया, अब रिवॉल्यूशन होके क्या होगा, जो लोअर क्लास या सबॉर्डिनेट क्लास या जिसको हम इंफीरियर क्लास के लोग कह रहे हैं, वो क्या करते हैं, अपना वर्चस्व बढ़ाते हैं, ठीक है, जैसे कि अपनी कंडीशन को सुधारेंगे, अपना वर्चस्व बढ़ाएंगे, जैसा अपर कास्ट या अपर क्लास के लोग करते हैं वैसा करना शुरू कर देंगे, तो उसको ही संस्कृताइजेशन कहते हैं according to M N Srinivasan. उसके अलावा लेवी स्ट्रेस कहते हैं, लेवी स्ट्रेस इसको देखते हैं एक कॉन्स्टिट्यूएटेड स्ट्रक्चर, ठीक है, जो एक सोशल प्रैक्टिस जो कि एक स्ट्रक्चर बनाया गया है अकॉर्डिंग टू द प्रैक्टिसेस और जो भी उनकी लाइफ स्टाइल है, उनकी प्रैक्टिसेस है, उसके बेसिस पे क्लास को डिवीजन करना, यह है according to Levi Strauss social stratification. तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हमने पांच क्वेश्चंस अच्छे से डिस्कस कर लिए हैं। अगर आप वो पीडीएफ बाय करेंगे तो आपको पूरे के पूरे नोट्स जो जो मैंने एक्सप्लेन किया उसके पूरे अच्छी तरीके से नोट्स आपको मिल जाएंगे, और एक बार आप उन नोट्स को पढ़ लेंगे तो आप आराम से चीज कर सकते हैं। और उसमें 50 प्लस क्वेश्चन है, और ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा उसमें लिखा गया है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, बेसिक कंसेप्ट्स पे उसमें काम किया गया है उन नोट्स में। तो आप वन डे में उसको आराम से दो बार, दो तीन बार रिवाइज कर सकते हैं। एक दिन में आप उसको लगभग दो बार रिवाइज आराम से कर सकते हैं, दो से तीन बार रिवाइज, और मतलब आपका क्वेश्चंस इसमें से फंसेंगे ही फंसेंगे और आपको काफी प्रॉफिट होगा दोस्तों। फिलहाल अभी इस वीडियो में इतना ही देखते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी, और साथ ही साथ चैनल को subscribe करना मत भूलना। और जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं उस पीडीएफ को भी बाय कर सकते हैं from the link given below in the description. साथ ही इस वीडियो को एंड करते हैं। Thank you guys, thank you for watching the video. Till then meet you in next lecture. Till then जय हिंद, जय भारत।